नमस्कार श्टुडेंट्स चलिए सुरुवात करते हैं आज की क्लास को हम लोग एपसलूट वैलू टॉपिक को कर रहे थे तो उसी क्रम में आज मैं आप लोग को बताऊंगा ट्रियांगल इनिक्वैल्टी के बारे में तो चलिए देखते हैं इसको हम लोग बात कर रहे हैं ट्रियांगल इनिक्वैल्टी ट्रियांगल इनिक्वैल्टी ये ट्रियांगल इनिक्वैल्टी आपकी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है कई जगा questions में भी आप लोग इसका use करेंगे तो इस वज़े से अच्छे से इसको याद रखिएगा देखिए इसका statement है कि if a कामा b belongs to real number ठीक है यहनि कि a और b दो क्या है आपके real number है then mod a plus b mod a plus b क्या होता है less than or equal to होता है mod a plus mod b से ठीक है तो यह आपकी triangle inequality है बहुत ही ज़्याद़ इंपोर्टेंट है इसका proof आपके exam में पूछा जा सकता है तो देखो इसको कैसे proof करेंगे हम लोगों ने देखो एक result किया हुआ था कल की class में मैंने आपको एक result लिखवाया था तो इस result को पहले मैं यहाँ पर mention किये दे रहा हूँ क्या पढ़ा है हमने यहाँ पर लिख लीजे कि हमने पढ़ रखा है कि for all for all a belonging to real number यदि कोई एक real number है a तो उसके लिए हम लोग लिख सकते है minus का mod a less than or equal to a less than or equal to mod a ठीक है यह मैंने proof करवाया है कल की class में तो इसको यह result हमने proof किया हुआ है तो इस result की अधार पर हम लोग ऐसा लिख सकते हैं कि यदि a कोई एक real number है तो हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ लिखो then we have हम लोग लिख सकते हैं minus का mod a minus का mod a less than or equal to a less than or equal to mod a ठीक है सेम इसी तरीके से हम लोग यहाँ पर b भी real number है तो b के लिए भी यही लिख सकते हैं तो लिख सकते हैं b भी real number है तो minus b का mod less than or equal to b less than or equal to mod b ठीक है यह दो चीजे हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं अब क्या करेंगे इन दोनों को add कर देते हैं score यहाँ पर लिख लो inequalities inequalities तो जब हम लोग इनको add करेंगे इन दोनों को यहाँ पर लिख लो we obtain हमें क्या मिलेगा तो देखो inequality को कैसे add करते हैं यह वाली inequalities इसके साथ add होगी याणि कि यह वाला जो number है इसके साथ add होगा तो यहाँ पर लिख लो minus का minus दोनों से कामन होगी है तो minus बाहर कर लिया हमने mod A plus mod B ठीक है फिर less than or equal to A को B से add करोगे तो A plus B आ जाएगा और फिर इसको इस से add करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा mod A plus mod B mod A plus mod B ठीक है तो देखो यहाँ पर हमने एक result प्रूफ किया था कल की class में तो उस result का use करके हम इसको क्या लिख सकते हैं अभी मैं result भी mention कर दूँगा तो यहाँ पर चलो result ही फहले mention कर देता है मैंने कल आपको बताया था कि if c is greater equal 0 c is greater equal 0 then mod A आपका होता है less than are equal to c if and only if इसके लिए condition होती है हमने देखा था कि minus c less than or equal to a less than or equal to c यही तो हमने देखा था कि यदि ये condition हमको given है तो हम यहाँ तक पहुँच जाएंगे और यदि ये वाली condition given है तो इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं है ना तो इसी चीज को हम लोग यहाँ पर लिख लेंगे तो देखो हम लोग को ये वाली condition given है है ना minus c minus c ये हो गया और c c यानि कि ये हो गया plus c और बीच में क्या है a तो ये a है तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं mod a तो बीच वाले का मॉड तो यहाँ पर हम लोग बीच वाले का मॉड लिख देंगे तो यहाँ पर लिख लो this implies यहाँ पर हो गया mod a plus b बीच वाले का मॉड और less than or equal to less than or equal to c तो c हमारा क्या है ये है mod a plus mod b यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं तो ये वाला result आपको पता चला ना कि ये वाला हमने यहां से direct इसको ऐसा क्यों लिखा है क्योंकि ये वाला result हमने यहां पर प्रूफ किया है आप लिख लोग कर दिया है तो आई होब कि आप लोग भी बढ़ी अच्छी तरीके से इस चीजों को सीख रहे हूं अलिए देखिए आगे बढ़ते हैं अब इसी की corollary है तो इसको भी हम लोग result मान कर लेते हैं देखिए result इस पर कहा गया है कि इफ एक आमा बी बिलांग्स टू रियल नंबर देन देन आप से कहा गया है कि मॉड ए माइनस मॉड बी का होल मॉड यह क्या है less than or equal to है मॉड ए माइनस बी से ठीक है यह है तो इसको प्रूफ करना है तो देखो इसको कैसे प्रूफ करेंगे यहां पर लिखो consider एक को यह real number है तो इसका absolute value होदी हम लोग लिखना चाहें हम इसको ऐसा लिख सकते हैं कि मॉड ए मॉड ए हमने consider कर दिया तो मॉड ए को हम क्या लिख सकते हैं मॉड ए को हम ऐसा लिख सकते हैं कि ए इसमें हमने बी एड कर दिया और बी माइनस कर दिया ऐसा कर दिया ठीक है तो देखो हमने पढ़ रखा है अभी triangle inequality में इस पूरे को क्या माल लो इस पूरे को अ माल लो और इसको बी माल लो ठीक है तो देखो मॉड ए प्लस भी हमने क्या पढ़ा है मॉड लेस दैं आरेकोल कू मॉड प्लस मॉड भी तो इसी तरीके से इस पूरे को A और इसको B तो इसको भी अलग-अलग open कर सकते हो तो यह हमारा क्या हो जाएगा less than or equal to हो जाएगा mod A minus B और plus mod B यहाँ पर हमने क्या लगाया है triangle inequality तो यहाँ पर mention कर दो कि यहाँ पर हमने लगाया है triangle inequality ठीक है तो इतना हम लोग लिख पाय है अब देखो यहाँ से यानि कि यह चीज किसके एकवल है mod A के तो यह हो गया mod A और यह जो इसको हमने लिखती है mod A और यह less than है less than or equal to हो किससे mod A minus B plus mod B से तो यहाँ पर लिख दो mod A minus B plus mod B यहां तक समझ में आया अब देखो mod B को दोनों साइड माइनस कर दो यहाँ पर क्या हो जाएगा बताओ mod A minus mod B less than or equal to mod A minus B यहाँ से cancel हो जाएगा mod B यहाँ से cancel हो जाएगा माइनस का इधर भी mod B minus किया है इधर भी mod B minus किया है तो यह minus B और plus B mod का cancel हो जाएगा तो यह हमको यहाँ से एक inequality मिल गई तो इसको आप लोग one mark कर दीजे अब क्या करेंगे दोखो अब यहाँ पर एक काम यह करना है interchanging inter changing the roles of interchanging the roles of A and B A and B के roles हम लोग change कर देंगे आपस हम बदल देंगे यहाँ एकी जगह B रख दो और B की जगह A रख दो आपको इसर ऐसा क्यों कर रहा है तो देखो ऐसा हम लोग कर सकते हैं क्योंकि A और B हमारे क्या है कोई एक real number ही तो है कोई condition तो नहीं दी गई है A और B के लिए तो जहाँ पर A लिया है वहाँ पर B भी ले सकते हैं B की जगह पर A भी ले सकते हैं तब भी यह inequality हमारी hold होगी तो हम लोग क्या करेंगे A की जगह पर B और B की जगह पर A रख देते हैं यहाँ पर हो जाएगा मैं इसकी बात कर रहा हूँ इतने की यदि हम अंदर से माइनस कामन ले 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 तो क्या हो जाएगा यह हो जाएगा A माइनस B है ना A माइनस B और मॉड के बाहर माइनस निकालोगे तो माइनस तो बाहर आएगा नहीं क्योंकि मॉड निगेटिव वैलू तो देता नहीं है तो क्या आजाएगा तो आजाएगा हमारे पास मॉड A माइनस B ही आजाएगा यह ठीक है अब देखो इधर से यदि हम लोग माइनस कामन ले ले तो ऐसा कर सकते हैं माइनस कामन ले सकते हैं माइनस इधर से हम कामल लेंगे यहाँ पर क्या आजाएगा यहाँ पर आजाएगा मॉड ए माइनस का मॉड भी माइनस इससे हमने कामल ले लिए तो ऐसा लिख सकते हैं इसको और यह छोटा है इक्वल है किससे मॉड ए माइनस भी से मॉड ए माइनस भी से इतनी बात समझ में आई ये जो inequality आ गई इसको दूसरी inequality माल लो ठीक है अब देखो इसके आगे देखो हम लोग जानते हैं यहाँ पर लिख लो मैंने आपको बताया था जब resultical proof करवा रहा था तो वहाँ पर मैंने बताया था वही चीज़ यहाँ पर आभी बता रहा हूँ since we know that हम लोग क्या जानते हैं कि यदी देखो एक कोई नंबर माल लो ए माल लो ये ए है ठीक है ए यदी कोई एक नंबर है जो कि less है और equal है c से and minus a जो है वो भी आपका less है और equal है किसके c के तो हम लोग यहाँ से यह कह सकते हैं कि इन दोनों का जो maximum होगा maximum of a और minus a ये भी क्या होगा c से छोटा होगा क्योंकि a भी c से छोटा है और minus a भी c से छोटा है तिन दोनों ये जो भी बड़ा होगा वो भी c से छोटा ही होगा तो ऐसा हम लोग कह सकते हैं तो यह हम लोग कहते हैं, तो वही चीज यहाँ पर भी है, देखो, यह देखो, इस पूरे को, mod a minus mod b को, a मान लो, और mod, minus mod a minus mod b को, स्सушносलो bisogna माइनस और माइनस से मानलो यह कि यह है तो इसका यह निगेटियू है पूरा थो माइनस ए तो माइनस यह थो यही है ऊही प्लेम कि यहां से क्षोले आक रफिशन होगा है व्हीं कि यहां माइनस वाला जुश्योंन थो इसका थैं भी मैक्सिमम आफ मैक्सिमम आफ कौन-कौन से मौड A माइनस मौड B तो यहाँ पर लिखलो मौड A माइनस मौड B और दूसरा नंबर क्या है माइनस A यह वाला तो यह भी यहाँ पर लिखलो माइनस का मौड A माइनस मौड B यहां पर लिखो पिर से एक result यहां पर लिखो यहां पर लिखो तो since हमने क्या पढ़ रखा है mod A क्या होता है maximum of maximum of A comma minus A मैंने आपको एप्रूफ भी करवाया था तो देखो maximum of A comma minus A को हम क्या लिख सकते है mod A यहाँ पर लिखलो mod लगा दो और A तो हमारा यही है पूरा mod A minus mod B इसका whole mod इसको क्या लिख सकते हैं whole mod लिख दिया यह पूरे mod को और यह हमारा क्या है less than or equal to mod A minus B से ठीक है और यही हमको देखो प्रूफ करना था यहाँ पर देख सकते हो ठीक है तो मैंने एक step आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाया है आई होप आपको इस सीखने में मज़ा आया होगा यहां से लिख सकते हो आप hence proved तो आई होप यह result भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा चलिए एक next result मैं आपको बताता हूँ लिखान से समझिएगा देखियो result अब दोखो यहां पर क्या कहा गया है कि mod a minus b a minus b less than or equal to mod a plus mod b triangle inequality में क्या था यहां पर plus था तो अब यहां पर minus कर दिया गया है कि यहां पर minus है तब भी हमारा यह चीज होता है और यहां पर लिख लो for all a comma b belongs to real number चलो इस result को proof करते हैं हम लोग दोखो इस result को कैसे proof करेंगे तो यहां पर लिखो we have we have इसको लेकर के चलो mod a minus b तो mod a minus b को हम ऐसा लिख सकते हैं कि mod a यहां प्लस लगाते हैं minus को b के साथ हम रख देते हैं ऐसा कर सकते हैं a minus b ही तो लिखा है यह तो ऐसा कर सकते हैं अब यहां पर हम लोग triangle inequality लगा देंगे तो जब triangle inequality लगाओगे तो क्या हो जाएगा तो देखो mod a minus b यह less than or equal to हो जाएगा किस से क्योंकि इसको हम अलग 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 लिख देंगे इसको अलग अलग लिख देंगे तो यह हो जाएगा mod a plus mod minus b यहां पर हमने क्या लगा दिया है triangle inequality यहां आप लिख दो triangle inequality ठीक है अब यह तो नहीं हो रहा है किसी को कि ऐसा सर आपने direct कैसे लिख दिया देखो triangle inequality यहां पर आप लोग जानते हो कि एक तरीके से ऐसा है कि इसको हमने इतना लिख दिया है तो जब triangle inequality लगाते हो तो a plus b को क्या लिखते हो less than or equal to अलग अलग लिख देते हो mod a plus mod b और b की जगह पर minus b है तो ऐसा लिख सकते है और यह किसकी equal है तो हमने इसकी जगह पर mod a minus b रख दिया और यह क्या है less than or equal है इससे तो यह रख दिया हमने समझ में आगई बात तो यह हमने लिख दिया अब देखो यहां से कि mod a minus b less than or equal to mod a plus यहां पर यह हमारा minus b है है ना mod के अंदर तो माइनस बाहर निकालोगे तो mod के अंदर mod के अंदर से बाहर तो माइनस आएगा नहीं प्लस कर देगा हो तो हो जाएगा mod b तो mod a minus b less than or equal to mod a plus mod b यह हमको प्रूफ करना था यहां पर लिख सकते हो hence proved ठीक है तो I hope यह भी आपको समझ में आ गई होगी बाद अब देखो यह जो result हमने proof किया है इसी को हम लोग generalize भी कर सकते है तो generalize कैसे करोगे तो यहां पर लिख लो result अभी यह जो हमने proof किया है यह दो real number के लिए proof किया है तो generalize करके इसको कैसे लिख सकते हो n real number के लिए यहां पर मैं direct result बस mention करें दे रहा हूँ कि इसको कैसे use करना है if a1 a2 up to an are n real numbers ठीक है then n real numbers then then हम लोग क्या लिख सकते है mod a1 plus a2 plus an ठीक है इसका mod कैसे open होगा तो यह आपका होगा less than or equal to mod a1 plus mod a2 plus up to mod an ठीक है तो यह इस तरीके से जैसे triangle inequality जो हमने प्रूफ की थी तो triangle inequality हमने दो real number के लिए प्रूफ की थी a1 plus a2 का mod less than होता है mod a1 plus mod a2 से इसे तरीके से यदि n real number को यहाँ पर mod के अंदर add किया गया है ठीक है important है इसको ध्यान से समझीएगा if a, b belongs to real number then कहा गया है so that so that mod a plus b is equal to mod a plus mod b mod a plus mod b if and only if if and only if a, b a, b is greater equal 0 है ना तो दो को हमने triangle inequality में क्या पढ़ा था triangle inequality में हमने ये पढ़ा था कि mod a plus b क्या होता है less than or equal to होता है mod a plus mod b के यही पढ़ा था तो हम ये कह रहे हैं कि mod a plus b ये equal के वाल equality का ये दिसाइन लगा दें mod a plus mod b तो ये कब होगा तो ये कहा गया है कि if and only if a, b is greater than 0 होगा greater equal तब हम इसको ऐसा कह सकते है ठीक है equality आ जाएगी यहाँ पर तो ये important result है आपका ठीक है तो इसको देख लेंगे कैसे इसको proof करना है देखो यहाँ पर if and only if condition है if and only if condition जब होती है तो कैसे proof करते है if and only if के पहले वाला पार्ट एक बार assume करके चलेंगे ठीक है और if and only if के बाद वाले पार्ट को हम लोग proof करेंगे यानि कि a, b is greater than equal 0 इसको proof करेंगे फिर converse पार्ट में क्या करते है if and only if के बाद वाले पार्ट को assume करके चलते है और if and only if के पहले वाले पार्ट को proof करते है तो दो पार्ट हम लोग proof करेंगे दो पार्ट में तो चलो यहाँ पर लिखो we first we first assume that assume that इसको हम लोग ले करके चलेंगे assume करके चलेंगे तो mod a plus b is equal to mod a plus mod b, ठीक है, हमें proof क्या करना है, a b is greater equal 0, तो चलो इसको proof करते हैं, देखो, हम क्या कर रहे हैं, square कर रहे हैं, दोनों साइड, तो यहाँ पर लिख लो, squaring, squaring both sides, squaring both sides, we get, क्या मिलेगा हमको, तो यहाँ पर लिखो, तो उनों साइड, holy square हो जाएगा, a plus b के mod का holy square, is equal to, इधर पर हो जाएगा, mod a plus mod b का holy square, ठीक है, अब देखो, हम लोग जानते हैं, कि जो किसी real number का square होता है, वो क्या होता है, greater equal 0 होता है, यदि a कोई आपके पास real number है, तो यदि हम a का square करेंगे, तो यह क्या होगा, greater equal 0 आएगा, square किसी real number का negative तो नहीं आ सकता है, तो यह 0 आता है, और यदि a कोई हमारा real number है, ठीक है, यदि a हमारा कोई real number है, तो उसका यदि हम absolute value निकालते हैं, तो वो भी क्या आती है, greater equal 0 आती है, मैंने आपको बताया हुआ था, तो जब definition बताई थी, कि किसी भी real number की जो absolute value होती है, वो हम ऐसा क्या होती है, greater equal 0 होती है, तो देखो, a square भी greater equal 0 है, और mod a भी क्या है, greater equal 0 है, तो देखो, यहां से हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, कि mod a plus b के whole square को, हम क्योंकि a plus b का whole square, क्योंक greater equal 0 देगा value, तो यदि हम mod हटा दें, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि square यदि करते हैं, तब भी greater equal 0 ही देता है, तो हम mod हटा सकते हैं, यहां पर, तो a plus b का whole square हो गया, यहां पर whole square आप open कर दो, तो जब open करोगे, तो यहां आ जाएगा, mod a का square, plus mod b का square, plus 2 into mod a into mod हुई, ठीक है, यह थना आपको यहां तक समझ में आ गया होगा, आप चलो, next page पर चलते हैं, इसके आगे continue करते हैं, दखो, हम कहां तक आ गया थे, हमने यह देख लिया था, कि, a plus b का, a plus b का whole square is equal to, mod a का square, plus mod b का square, plus 2, mod a, mod b, ठीक है, अब दखो, इधर side भी whole square open कर दो, इधर पर क्या हो जाएगा, a square, plus b square, plus 2ab, ठीक है, is equal to, तो इसको क्या लिख सकते हो, जैसे अभी हमने यहाँ पर कहा, जैसे इसको लिखा था, यह mod a का, mod a plus b का whole square था, हमने इसको direct a plus b का whole square लिख दिया है, तो इसी तरीके से इसको भी लिख सकते है, mod a का square है, तो इसको हम लोग a square लिख सकते हैं, क्योण्कि मॉड लगाने कोई फरक नहीं पड़ेगा यहां इसा हम लोग इसको लिख सकते हैं यहां पर भी 40 प्लस और याने के मॉड ऐइन्टू B का whole mod लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं 2 A into B का whole mod लिख दिया हमने product theorem में यह चीज प्रूफ की थी mod A into B is equal to mod A into mod B यह हमने प्रूफ किया था तो ऐसा लिख सकते हैं अब देखो यहां से A square A square cancel B square B square cancel 2 से 2 cancel यहां पर क्या बचेगा यहां पर बचेगा A B is equal to mod A B ठीक है तो यहां से हम लोग यह कह सकते हैं कि A B जो होगा हमारा वो greater equal 0 होगा क्यों कह सकते हैं अज़ोंगो अगरो A B किसके equal है mod A B के अज़ों mod की जो value होती है यानि कि absolute value जो होती ही किसी real number की जो क्या होती है greater equal 0 होती है इसकी वैलू क्या होगी, ग्रेटर इक्वल जीरो ही तो होगी, इसकी जो वैलू है, वो हमारी होगी, ग्रेटर इक्वल जीरो, क्योंकि मोट लगा है, निगेटू हो नहीं सकती है, और ये किसकी एक्वल है, ये बी की एक्वल है, तो ये भी की वैलू क्या होगी, ग्रेटर इ Conversely, suppose that अब हम लोग इस condition को suppose करके चलेंगे यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं A, B is greater or equal to 0 Then, हमको proof क्या करना होगा? हमको proof करना होगा कि mod A plus B का whole square is equal to यहाँ पहले एक बार यहाँ पर लिख लो कि हमें क्या proof करना है यहाँ पर इसको भी काट दो यहाँ पर लिख लो to prove यहाँ पर लिख लो to prove हमें proof क्या करना है इस बार? हमें proof करना है mod A plus B is equal to mod A plus mod B यह हमें proof करना है ठीक है? चलो, यहाँ लिखो consider यहाँ लोग यहाँ पर लिखें mod A plus B का whole square ठीक है? तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि A plus B का whole square लिख सकते हैं क्योंकि square लगा है तो square यहाँ लगा देंगे तब भी greater equal zero value देगा और यहाँ लगा है तब भी greater equal zero value देगा है ना negative value तो यहाँ भी नहीं देगा यहाँ भी नहीं देगा तो यह दोनों हम ऐसा लिख सकते हैं अब देखो इसका whole square यादी हम खोलेंगे तो यह क्या हो जाएगा? इसका whole square open करते हैं a square plus b square plus two a b लिख सकते हैं ठीक है? यह लिख सकते हैं अब देखो यहाँ पर जैसे कि हम ने इसको a plus b के whole square यानि कि mod a plus b के whole square को a plus b का whole square लिख दिया है तो इसी तरीके से जैसे यह a square है तो इसको हम लोग ऐसा mod के अंदर लगा दें तब भी कोई दिक्कत नहीं है तो यहाँ पर लिख सकते हैं mod a का whole square plus mod b का whole square ऐसा लिख सकते हैं ना? क्योंकि mod a का square भी वही value देगा जो a square value देगा क्योंकि mod लगाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि square यहाँ पर भी लगा हुआ है तो ऐसा हम यहाँ पर कह सकते हैं plus इसको हम क्या लिख सकते हैं to mod a into b क्यों ऐसा लिख सकते हैं? क्योंकि यहाँ पर लिख दो since हमारे पास क्या given है a b हमारा क्या है? greater equal 0 है तो यह दि a b हमारा greater equal 0 है तो mod लगा सकते हैं क्योंकि mod लगाने पर जो value आती हो greater equal zero ही आती है तो यहाँ पर हमको दे रखा है कि ab हमारा greater equal zero है तो हम mod यहाँ पर लगा सकते हैं ठीक है दोनों sim value देगा क्योंकि ab भी greater equal zero है और mod ab भी हमारा greater equal zero ही value आएगा तो इस तरीके से हम लोग इसको ऐसा लिख सकते हैं अब देखो यहाँ पर mod A का whole square plus mod B का whole square plus इसको क्या लिख सकते हैं product theorem से इसको लिख सकते हैं mod A into mod B ठीक है अब इस पूरे को क्या लिख सकते हैं इस पूरे को लिख सकते हैं हम लोग mod A plus mod B का whole square ठीक है और यह वाली बात तो आपको समझ में आ गई ना कि mod a b को हमने mod a into mod b लिखती है यह हमने theorem proof की थी mod a b is equal to mod a into mod b ठीक है तो यह हमने इस तरीके से इसको लिख दिए तो यानि कि हमने यहाँ पर क्या दिखाया यहाँ पर लिख लो that is हमने यह दिखा दिया कि mod a plus b का whole square किसके equal है यह equal हमारा mod a plus mod b के whole square के तो यदि हम यहाँ से दोनों side power 1 by 2 कर दें whole power 1 by 2 कर दें तो 1 by 2 से 2 cancel हो जाएगा 1 by 2 से भी 2 cancel हो जाएगा यहाँ पर क्या बचेगा mod a plus b is equal to mod a plus mod b तो यही हमको proof करना था आई होप आपको समझ में आ गया होगा यहाँ आप लिख सकते हो hence proved ठीक है तो हम लोग यह condition a b is greater equal 0 ले करके चले और इस condition को हमने proof कर दिया तो यह important question था important result भी इसको आप कह सकते हो तो यह हम लोगों इसको इस तरीके से proof किया आई होप आपको यह बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा चलिए आगे बढ़ते हैं एक और important question है उसको भी मैं आपको करवा दूँ देखिए यह आप इसको result ही माल लो वैसे आपके बुक की exercise का question है लेकिन इसको result ही माल लो ठीक है इस पर कहा गया है for any for any two real numbers two real numbers a and b a and b का गया है so that maximum of a comma b यह क्या होता है one by two a plus b plus mod a minus b ठीक है यह maximum होता है a और b का तो इसको हमें so करना है पचले इसको proof करते हैं देखिए इसको हम लोग कैसे proof करेंगे यहाँ पर आप लोग लिखिए कि by the trichotomy property ट्राइकोटोमी प्रॉपर्टी इस एक आमा भी बिलांग्स टू रियल नंबर यह और भी यह आपके पास क्या है कोई दो रियल नंबर है देन exactly one exactly one of the following one of the following holds कोई a condition true होगी तो पहले condition क्या है यह तो यह और बी रियल नंबर है यह तो a बड़ा होगा बी से ठीक है यह एक्वल होगा बी के यह यह क्या होगा लेस होगा बी से यही तीन condition हो सकती है तो इन्ही तीन इन्ही तीन condition के अधार पर हम लोग तीन case बना लेते हैं यहाँ पर लिख लो दस there are there are three cases to consider ठीक है तो यहाँ पर लिखो case one यहाँ पर लिख लो case one तो यहाँ पर लिखो देखो suppose suppose a is greater than b है न हम लोग यह वाला case मानना है पहले a is greater than b then हम यहाँ से क्या कह सकते हैं यदि a b से बड़ा है यदि हम लोग लिखें maximum of a comma b तो क्या आएगा क्योंकि a बड़ा है b से तो सिधी सी बात है कि a आ जाएगा है न maximum इन दोनों का क्या आएगा a आएगा and and हम लोग क्या जानते हैं कि यदि a b से बड़ा है तो हम यहाँ से ऐसा भी लिख सकते हैं कि a minus b करेंगे a b से बड़ा है तो एक greater than zero value हमको मिलेगी है न यहाँ से हम यह भी लिख सकते हैं so that so that यदि a minus b greater than zero है को positive value है तो उसके absolute value क्या आएगी same value आ जाएगी यहनकि a minus b की absolute value निकालेंगे तो same value आ जाएगी a minus b है न यह हमने definition में absolute value की किया हुआ है तो यह बात समझ में आई आई आपको तो यहाँ पर लिखो आप लोग therefore therefore we have therefore we have हमको क्या प्रूफ करना है तो यहाँ पर आप लोग देखो हमको यह चीज प्रूफ करना है one by two a plus b mod a minus b एक इसके equal है maximum of a comma b के है तो चलो इसी को हम लोग यहाँ पर लेते हैं यहाँ पर आप लोग लिखो यदि हम लोग निकालें one by two a plus b plus mod a minus b यदि हम लोग निकालेंगे तो क्या आएगा तो आप लिखोगी कि one by two a plus b तो ऐसे ही है plus mod a minus b की value इस case में हमको क्या मिली है a minus b तो यहाँ से a minus b आप राख सकते हैं ठीक है और यहाँ से देखो b से b cancel हो गया 2a आ गया 2a से यह 2 cancel हो गया तो यहाँ पर क्या बच गया क्या बच गया क्या बच गया और a क्या है यह हमारा maximum of a कामा भी तो हम लोग इसको लिख सकते है maximum of a कामा भी ठीक है तो यही चीज़ हमको प्रूफ करना था one by two a plus b plus mod a minus b इसकल to maximum of a कामा भी तो यह हमने प्रूफ कर दी है ठीक है तो आई होप आपको यह समझ में आया होगा इसी तरीके से case 2 बना लेते हैं यहाँ पर लिखो case 2 दोखो case 2 में हमें equal वाला लेना है तो यहाँ पर लिखो suppose a is equal to b then यदि हम लोग लिखें a और b दोनों equal हैं यदि हम लोग यहाँ पर लिखें maximum of a कामा भी तो आप क्या पता होगे यदि दोनों ही equal है तो b की जगे भी a रख दें तो a और a दोनों का maximum क्या आजाएगा आजाएगा a ही आजाएगा यदि a और b दोनों equal है तो a-b क्या हो जाएगा 0 आजाएगा यदि हम लोग इसकी absolute value निकाल देए that a-b की absolute value निकालेंगे तो भी क्या आएगी? 0 आएगी क्योंकि a-b 0 है और 0 की absolute value 0 आएगी तो यहां से हम लोग लिख सकते हैं, therefore, we have, इस case के लिए भी same चीज हमें प्रूफ करना है, यहां पर लिखो 1 by 2, a plus b, a plus b, plus mod a minus b, अब देखों यहां पर, यह 1 by 2 हो गया, ठीक है, a, b किसके equal है, a के equal है, तो यहां पर b की जगह पर भी a रख दो, plus, mod a minus b की value यहां पर क्या मिल गए, 0, तो देखो, a और a, 2a हो गया, 2a से 2 cancel हो जाएगा, तो यहां पर क्या बच जाएगा, a बच जाएगा, और a क्या है यहां पर, a ही हमारा maximum of a comma b है, तो यहां पर लिख सकते इसी तरीके से case 3 ले लेते हैं, less than, a is less than b के लिए, यहां पर लिख लो case 3, यहां पर लिखो suppose, suppose a is less than b, ठीक है, then, यहां से क्या लिखोगे, maximum of a comma b, a comma b, क्या लिखोगे, a और b में कौन बढ़ा है, तो b बढ़ा है, तो b आ जाएगा है, तो b आ जाएगा है, आपर, ठीक है, and, यदि हम लोग a minus b करेंगे, क्योंकि a छोटा है b से, यह क्या है, छोटा है b से, और b बढ़ा है, b negative है, तो a minus b करोगे, तो negative value है, यहां पर लिखो so that, यदि negative value का आप absolute value निकालोगे, a minus b का, तो क्या आएगा, यहां जाएगा, minus का a minus b, यह definition में हम लोगों ने पढ़ रखा है, क्योंकि a minus b क्या है, less than 0 है, तो less than 0 के लिए जो absolute value होती है, वो minus यहां पर आता है, आगे सामने, तो यह हम लोग यहां से लिख सकते हैं, यह इसको आप, और simplify करके लिखना चाहों, तो इसको लिख सकते हो, minus a plus b, ठीक है, तो यहां पर लिख सकते हो, therefore, therefore we have, तो यहां पर कैसे लिख होगे, 1 by 2, a plus b, plus mod a minus b, हमको निकालना है, तो यह हो जाएगा, 1 by 2, और a plus b, mod a minus b की value आ गए, यहां पर minus a plus b, ठीक है, a से a cancel हो गया है, b और b कितना हो गया है, 2 b, 2 b से 2 cancel हो गया है, तो यहां पर बच गया है, b, और b क्या है, यहां पर maximum of a comma b, यहां पर लिख सकते हो, maximum of a comma, b, ठीक है, तो यहां पर भी हमने maximum of a comma b, इतना proof कर दी है, तो आई हो, आपको यह बात समझ में आ गई होगी, इस तरीके से हम लोग इसको proof कर सकते हैं, रिजल्ट को important result है, यहां से लिख दो hence proved, ठीक है, अब देखो, जिस तरीके से मैंने maximum of a comma b, प्रूफ किया है, सेम इसी तरीके से minimum of a comma b है, तो minimum of a comma b, मैं आप लोगों के लिए homework के लिए दे रहा हूं, ठीक है, तो इसको आप लोग homework में proof करेंगे, बिल्कुल सेम थरीके से आप लोग proof करेंगे, यहां पर मैं लिखे दे रहा हूं, homework question है आपका यह, तो यहां पर लिखलो, for any two real numbers, two real numbers, a and b, a and b, so that, so that, क्या सो करना है आपको, कि, so that minimum of a comma b is equal to one by two a plus b, यहां plus की जगा माइनस आ जाता, minus mod a minus b, ठीक है, तो जब minimum निकालोगे, तो यहां minus आएगा, जब maximum निकालोगे, यहां पर a comma b का, तो यहां पर plus आता है, और minimum में, यहां पर minus आता है, तो इसको आप लोग proof करेंगे, यह homework question आप लोग के लिए, मैं दे रहा हूं आज की class में, तो यह इस तरीके से आज की class थी, I hope आज की class आपको समझ में आई होगी बढ़िया तरीके से, ठीक है, तो आप लोग इन सब चीजों का revision जरूर करते जाएए, हम लोग मिलते हैं next class पर, thank you.